सिच्छा से जोड़ी अपडेट सबसे पहले इस चानल मौरिय गुरु एकेडमी पर फटा फट पाते रहें सबे स्टूडेंट्स जिहां दोस्तों यहां पर आप लोगों के लिए बता दिये जाए कि बिहार आईटी आई फॉर्म 2021 की सप्लाई आउनलाइन कैसे करें आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी जंकारी देंगे बिहार आईटी आई फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो चुका है पांच जुलाई से आप लोगों को बता दिये जाए दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर बताया जा रहा है कि बिहार आईटी आई फॉर्म 2021 अ कर दिया गया है अगर आप भी आईटी आई अप्लिकेशन फॉर्म 2021 अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखें अगर आप लोग अभी तक हमारे टेलिग्राम ग्रूप से जॉइन हुए तो टेलिग्राम ग्रूप से जॉइन होजए यह वी 2021 के अंतिनती थी 5 अगस्त 2021 तक निर्धारित किया गया है यानि 5 जुलाई से स्टार्ट है और 5 अगस्त तक जो है अप लोगों का डेट रखा गया है अब यहां पर देख सकते हैं बताया जा रहा है कि सभी धी दोरान अभिहारत्री ओन्लाइन आवेदन के लिए रजिस्ट 20 पास मैट्रिक अच्छा होना जरूरी है यानि 10 है अप लोगों का होना जुरूरी है किसी बी बोर्ट से चाहे कोई बी मोट है आप लोग आपतला रहा है सब स्क किया हैं पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है दोस्तों minimum जो है आप लोगों का उम्रे 17 वर्स अधर ट्रेडिस 14 वर्स होनी चाहिए ठीक है minimum आप लोगों का 14 वर्स ध्यान रखें यहाँ पर देखिए online registration start date 5 जुलाई online registration last date 5 अगस्त apply online start हो चुका है यहाँ से आप लोग apply कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में website का link के देदूगा ठीक है apply करने के लिए देखें यहां पर साथ तर पर क्या होता है जा रहा है कि जर्नल ओविसी के लिए निर्धारित सुल्क साड़े 700 रुपे यहां पर देख सकते हैं और सीज़्टी काटग़ी के चात्रों के लिए 100 रुपे रखे गया है जर्नल ओविसी के लिए साथ रुपे और सीज़्टी के लिए जबकि पी एच के लिए साड़े चार सो रुपे सुल्क रखा गया है, मतलब अव्यातरी क्रेडिट कार्ड, डेविड कार्ड, नेट, वैंकिन, उपियाई के थ्रू, मतलब सुल्क ऑनलाइन भुकतान कर सकते हैं, यह सब आपको टेंशन लेनी के जोड़त नहीं है, आप एक किसी भी साइबर काफ या सुधा केंद्र जो है, आप लोग उसके पर माध्यम से जाकर आउनलाइन करवा सकते हैं, इतनी सारी टेंशन आपको नहीं लेनी है, ठीक है, इच्छिप यूग या उमिदवार, BCEC, बोर्ड के अधिकारी की वेबसाइड के माध्यम से अपना स्टेशन, स्टेव 2, प्रसनल इंफर्मेशन, स्टेव 3, अपलोड फोटो एंड सिगनेचर, स्टेव, यहाँ पर देख सकते हैं, स्टेव 4, यहाँ पर बता रहा है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, स्टेव 5, फ्री वीव, योर अप्लिकेशन, स्टेव 6 प्यमेंट और प्यमेंट ऑफ एग्जामिनेशन, फिस, ठीक है, मतलब आप लोगों का यह 6 टेव फॉलो करना होगा, यह ध्यान रखें, ठीक है, तो आप लोगों को मैंने बता दिया, अब देखें, यहाँ पर बता देता हूँ, डॉक्मेंट के दुरूर क्या क्या लगीगा, डॉक्में उसके बाद आप लोगों का देख सकते है, 100 के भी में, और DPI के थुरू, ठीक है, DPI थुरू लगेगा, यहाँ पर देख सकते है, copy of अधार कार्ड, आपका अधार कार्ड लगेगा, जिसको जिरोक्स निकलवा लिना है, आपको ओरिजिनल मार्क सीट लगेगा, सर्टिफिक यहाँ पर देख सकते हैं, signature लगेगा, उसके बाद अधर, other certificate है, तो दे दीजिएगा, ने तो कोई बात नहीं, ठीक है, यह सब लगेगा, डॉक्मेंट उसके बाद आप लोगों का online apply होगा, यहाँ पर देखिए, मैं online apply के लिए मैं आप लोगों को बता दूँ कि link वीडिय लेने वाली बात नहीं है, आप जाकर मतलब किसी भी दुकान या किसी भी cybercap के माधियम से भी online करवा सकते हैं, इतनी टेंसल लेने की जोड़त नहीं है, आप सारा कुछ कर देंगे, payment payment जो है, वो अपने networking थू कर देंगे, internet का माधियम से, तो so guys, आप लोगों को स्रिफ payment ले जाना है और document ले जाना है, बाकि सब ओकर देंगे, ओके, वीडियो सेयर करें, लाइक करें, और चैनल पर नहीं जोड़त तो subscribe कर लिजी,